मीरा भाइ चानू once again giving India a terrific opening here in the Birmingham Games मीरा cold medal मिलना ये आपके लिए बड़ी बात नहीं है लेकिन आप कुछ targets लेके आए हुए थे Birmingham क्या targets पूरा हुआ आपका? हाँ मेरा target में snes में best performance देने के लिए हमने पूरा तयारी में आई थी कि मेरा जो snes है पहले से अच्छ करने के लिए पर मैं 90 क्रोस करने के लिए target में आया था पर तस्तो किया हूँ पर नहीं कर पाई पर ये performance मेरे लिए best performance है snes है आज तक का तो मुझे ये performance में बहुत खुशी हुआ और शोल्डर इंजरी था आपका पहले सारी जो injuries था you properly recovered from all the injuries हाँ मेरा injury पैले से अभी क्णा नहीं problem नहीं है और मैंने अभी ठ्रेनिग मेए इत्ना मली प्रेनिंग नहीं किया था सीफम्य मैंने टेक्निक में स्यांभ काम किया था इंज commentary दयी त अबभी पूरा स Organis 17 मेरा एक चीज़ बताइए कि अलिम्पिक्स के बाद यह सबसे बड़ा कॉंपटिशन आपके लिए रहा मंज पे खड़ा होना नाशनल आंथम बजना आपके लिए बहुत बड़ी बात रही होगी बट वाट वर सो स्पेशल अबाओ इतना बड़ा क्राउड मेरा आप हमेशा ऐसे बोलते रहे हैं कि आप अपने आप से कॉंपीट कर रहे हो यहां पे और जो दूसरा कॉंपेटिटर है वो 30 kg का फरक था आप से तो वो लगा कि यहां यू डेफिनिटली अवर अज अवर अधर हां मैं पहले से भी ही पता था कि कमवल गयम मेरे लिए इजी है पर मैं खुट की उपर पूरा मिलों फाइट करने थी कि मैंने क्या क्या है और आगे जाके क्या कि इंप्रूब करना है तो मैंने आज पूरा मेरी उपर ही खुट को मान के गए में खुट की उपर फाइट करने मीरा मीरा फाइट करना है तो पूरा फाइट किया मैंने मेरा एक आखरी सवाल जो आपका आइडेंटिटी है वो आपका रेड पफ है आज कहां गया वो रेड पफ आज आप क्यों नहीं पहने एक सिग्रेट बात बताते हूं सबको मैंने यह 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 बंद लगाया है वाइज ग्रीन यह और इंज यह और इंगा कलर में लग क्योंत सब्सक्राइज झाम कि एंग जैसरीन मीद मेरा कमेरा आपका खेक बेकिमांगें लाह किको मेरा थे किका मापका आपका प्तलिट नहीं है व्यूआ तर झामारा किको मैरा बैक्राइस को आजिए